chandrayaan-3 को लेकर के इस वक्त की सबसे बड़ी और बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आ रही है, जिसको सुनने के बाद अब NASA भी ISRO के सामने नतमस्तक हो चुका है। दरअसल बता दें कि chandrayaan-3 अब चंद्रमा पर ऐसे कारनामे करना शुरू कर चुका है जिसकी अपेक्षा ISRO ने बहुत पहले ही कर दी थी। अब chandrayaan-3 ने कुछ ऐसा कर दिया है जो दुनिया के किसी भी space agency के रोवर के पास और लैंडर के पास मौजूद नहीं है। बता दें कि chandrayaan-3 अब चंद्रमा का तीसरा चक्कर पूरा कर चुका है और जो तीसरा चक्कर पूरा किया है इसको पूरा करने में chandrayaan-3 ने कुछ ऐसे करतब दिखाए हैं जो वास्तव में आपको भी अपने भारत के ऊपर गर्व करने के लिए मजबूर कर देंगे। दरअसल बता दें कि chandrayaan-3 ने चंद्रमा का जब तीसरा चक्कर पूरा किया तो उसको जो दुनिया में एक नियम होता है कि आप अपने chandrayaan के माध्यम से या अपने space रॉकेट के माध्यम से किस तरीके से आप चंद्रमा का चक्कर लगाएंगे ताकि चंद्रमा के आसपास मौजूद जो बहुत सारे सैटेलाइट हैं उनको नुकसान न पहुंचे। लेकिन भारत ने कुछ ऐसा कर दिया है जिसके कारण NASA भी अब भारत के सामने नतमस्तक हो चुका है। बता दें कि space agency ISRO ने अभी-अभी chandrayaan-3 का जो पूरा तीसरा चक्कर था चंद्रमा का, जब उसको पूरा किया तो उसने एक बहुत ही बड़ी बात रिवील की है। ISRO ने बताया है कि हमारे chandrayaan-3 ने तीसरा चक्कर बंद इंजन में पूरा किया है। जी हाँ, बता दें आपको कि chandrayaan-3 जब तीसरा चक्कर चंद्रमा का लगा रहा था तो उसके इंजन बंद थे और ये इंजन जानबूझ करके बंद किए गए थे ताकि ISRO चंद्रमा के सतह पर उतरने से पहले एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट कर पाए। दुनिया के जितने भी रॉकेट हैं या space रॉकेट हैं वो जब किसी ग्रह का चक्कर लगाते हैं तो 5 चक्कर लगाने के बाद वो अपने रॉकेट को बंद करते हैं, उसके इंजन को बंद करते हैं और छठा चक्कर जब वो लगाते हैं तो बंद इंजन में लगाया जाता है। ये दुनिया का एक नियम है, यह प्रकृति का एक नियम है जिसके माध्यम से कोई भी रॉकेट फेल नहीं होता है। लेकिन अभी तक दुनिया की कोई भी space agency कुछ ऐसा नहीं कर पाई है जो वो चौथे चक्कर में इंजन बंद कर पाए। लेकिन भारत ने तीसरे चक्कर में इंजन बंद करके एक बहुत ही बड़ा इतिहास रच दिया है। ISRO ने बहुत पहले एक काम और किया था जिसकी वजह से NASA नतमस्तक हो चुका था और अब ISRO ने दूसरा ऐसा काम कर दिया है जिसके कारण अब chandrayaan-3 की सफलता पूरी होती हुई नजर आ रही है। बता दें कि ISRO ने आज से करीब 8 साल पहले एक ऐसा काम किया था जिसके बारे में पूरी दुनिया कभी सोची ही नहीं थी।
पूरी दुनिया पहले गैस इंजन पे चल रही थी, फिर उसको ठोस इंजन पर आना था, फिर इसके बाद लिक्विड इंजन पे आना था। लेकिन ISRO ने सीधा गैस से लिक्विड इंजन पर अपने आप को जंप करा करके पूरी दुनिया को यह बता दिया था कि भले भारत देर से आज़ाद हुआ है, भले भारत के पास कम साइंटिस्ट हैं, भले भारत का space agency ISRO बहुत बाद में ऑर्गेनाइज हुआ है, लेकिन हमारे पास बहुत ज़्यादा क्षमता है। जब दुनिया के सामने ISRO ने यह रखा कि हमने ठोस इंजन को क्रॉस करके सीधा लिक्विड इंजन में प्रवेश कर लिया है, तो पूरी दुनिया हैरान हो गई, खास करके जर्मनी, क्योंकि जर्मनी को यह पता नहीं था कि सच में भारत ठोस इंजन को बाईपास कर लेगा, क्योंकि जर्मनी उस समय ठोस इंजन को बाईपास करने के लिए जो रिसर्च कर रहा था वो दुनिया में सबसे नंबर वन पे था, लेकिन उसको भी पीछे करके भारत ने उस समय इतिहास रचा था। और आज भारत ने फिर से एक इतिहास रच दिया है, और वो ये है कि चंद्रमा का तीसरा चक्कर उसने बंद इंजन में पूरा कर लिया है। पूरी दुनिया की space agency बहुत दिनों से प्रयास कर रहे थे कि हम अगर चौथे राउंड में बंद इंजन में किसी भी ग्रह का चक्कर पूरा करते हैं तो इससे हमारे जो रॉकेट का वज़न होगा वो कम रहेगा, उसमें अतिरिक्त फ्यूल नहीं भरना पड़ेगा और हमारे इंजन पर अतिरिक्त भार नहीं पड़ेगा। लेकिन ये दुनिया की किसी भी space agency के द्वारा सपना पूरा नहीं किया जा सका, लेकिन भारत ने ऐसा सपना पूरा कर दिखाया है। ISRO के चीफ डॉक्टर S SOMNATH ने बहुत पहले ही यह बात धीरे-धीरे दुनिया के कान में डालना शुरू कर दिया था कि हमारा जो chandrayaan-3 है वह दुनिया के लिए एक सबक साबित करेगी, दुनिया के लिए एक सीख साबित होगी, जिससे पूरी दुनिया एक दो चीज़ें नहीं लगभग सैकड़ों चीज़ें सीखने वाली है। डॉक्टर S SOMNATH ने पहले ही दुनिया को यह चीज़ बता दी थी कि दरअसल हम chandrayaan-3 में जो स्पेशल तरीके के सेंसर, जो स्पेशल तरीके के इक्विपमेंट और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग कर रहे हैं, वह दुनिया में पहली बार किया जा रहा है। लेकिन वो कौन से कौन से सेंसर हैं और कौन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर हैं, इसका खुलासा इसलिए नहीं किया गया था क्योंकि चीन जैसे देश हमारे सॉफ्टवेयर की कमजोरी का पता लगाकर ऐन मौके पर उसे हैक करने की कोशिश न करें। इन सभी चीज़ों से बचने के लिए इस सभी बातों को छुपाया गया था। लेकिन भारतीय space agency ISRO ने space में जाकर के MOON के ऑर्बिटर में ऐसा कारनामा किया है जो वास्तव में दुनिया के सामने एक मील का पत्थर साबित होगा। अब पूरी दुनिया आने वाले समय में space agency ISRO से ये टेक्नोलॉजी खरीदने की कोशिश करेगी, लेकिन अब space agency ISRO इस टेक्नोलॉजी को एक महंगी रेट में बेच सकता है, जिससे भारतीय space agency के पास अतिरिक्त फंड आएगा और उस अतिरिक्त फंड का यूज करते हुए भारत सूर्य पर, मंगल पर, बुध पर, शुक्र पर और बृहस्पति पर भी कदम रखेगा।
बता दें कि space agency ISRO को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फ्री हैंड मिला हुआ है। उन्होंने कहा है कि space agency ISRO को जो भी करना हो वह अपने स्तर पर कर सकता है, बस कुछ ऐसे काम जो देश के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होंगे उसके लिए एक छोटा सा साइन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कराना होगा और इसके बाद ISRO अपनी रफ्तार से आगे बढ़ करके दुनिया के सबसे बड़े space agency NASA और SPACE एक्स को भी पीछे छोड़ता हुआ आगे बढ़ेगा। भारतीय space agency ISRO की इस सफलता को लेकर के भारत में हर जगह चर्चा की जा रही है, क्योंकि जब चंद्रयान 2 फेल हुआ था तो भारत के हर एक इंसान भावुक हो गए थे। किसी ने सोचा नहीं था कि हमारा चंद्रयान 2 फेल हो जाएगा, लेकिन चंद्रयान 2 फेल होने के पहले ही कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट डाटा रिकॉर्ड कर चुका था जो chandrayaan-3 ने रिकवर कर लिया। इससे हम कह सकते हैं कि हमारा chandrayaan 3 फेल, chandrayaan 2 हमारा फेल नहीं हुआ है। लेकिन बता दें कि chandrayaan-3 में जो भारत की अपेक्षाएं हैं, chandrayaan-3 ने उन अपेक्षाओं को पूरा किया है। chandrayaan-3 ने भारतीय space agency ISRO के भरोसे पर खरा उतरा है और भारत का नाम रोशन करते हुए लगातार ऐसे अत्याधुनिक खोजों को अंजाम देता आ रहा है जो दुनिया के लिए एक बहुत ही बड़ी सीख साबित हो रही है। वो कहते हैं ना कि अगर दुनिया में कोई इंसान आज पीछे है तो कल आपसे भी आगे निकल सकता है। उसके कभी क्षमता को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए और यही बात ISRO ने आज साबित कर दी है। chandrayaan-3 चंद्रमा की सतह पर उतरने से पहले ही चंद्रमा के अलग-अलग भागों के जो विजुअल्स हैं, अलग-अलग एरिया के जो नेटवर्क्स हैं और साथ ही साथ जो अलग-अलग करतब है वह करता हुआ यह साबित कर चुका है कि भारतीय space agency isro chandrayaan-3 को बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाई हुई है। बताया जा रहा है कि chandrayaan-3 जहां पर उतरेगा वहां पर सबसे पहले वह उस जगह को लेज़र के माध्यम से समतल भी कर सकता है। chandrayaan 2 से सीख लेते हुए ISRO ने chandrayaan 2 में ऐसे तमाम सेंसर का उपयोग किया है जो मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय हिंद और जय ISRO जरूर लिखें।